खुशामदीद दोस्तों, I am yours Narrator and today we are going to start episode number 15 of our interesting novel Turbat-e-Dil अज़ कलम Mannat Shah। वो ज़मीन पर नीचे सोई हुई थी, गुठरी बनी हुई। जब पिंकी कदम कदम चलती उसके पास आई थी, फिर घुटनों के बल बैठकर उसके चेहरे को नफरत से देखा था और फिर अपनी कार्रवाई शुरू कर दी थी। अपनी पूरी कार्रवाई करने के बाद उसने उसके कानों के पास इतनी ज़ोर से तालियां बजाई थी कि वो डर के मारे उठ गई थी, मगर फिर अगले ही लम्हे उसका वजूद हरकत करने से भी कासिर हुआ था। बेयकीनी से उसने अपने वजूद को देखा था और फिर खुद अपने ही हाथों से अपने आप को छिपाया था। जर्द चेहरे के साथ उठकर बेड की तरफ बढ़ी थी कि पिंकी ने उसका हाथ पकड़कर उसे वापस ज़मीन पर पटका था। मुझसे कैसी शर्म, मैं तो तुम्हारी जैसी लड़की ही हूँ, उसने उसके वजूद पर इस्तिहाज़िया नज़र गाड़ते कहा था। मंतहा ने उसकी नज़रों के ताक़ुब में खुद को देखा था, जिसके जिस्म के सारे कपड़े लंबी लंबी कतरे बनकर उसके जिस्म पर झूल रही थी और उसका जिस्म अयां हो रहा था। उसने अपनी ही बेबसी पर कितनी ही सिसकियां निकली थी। एक बार फिर हिम्मत करके वो उठी थी। अच्छा जाओ, जो करना है कर लो, पिंकी ने हकारत अमेज कहका लगाते कहा था। उसने आगे बढ़कर कांपते हाथों से बेडशीट की चादर खींचकर खुद पर ओढ़ी थी और बेआवाज़ आंसुओं से सिसकने लगी थी। कैसी आजमाइश थी जो उसके जिस्म के कपड़े भी खींच खींच गई थी। नहीं नहीं एक नहीं, मुझे नहीं देखना, तुम गंदी हो। भा भा छोड़ो छोड़ो गंदी। अभी मंतहा ने खुद पर चादर लपेटी ही थी कि पिंकी हलक के बल अपनी पूरी जान लगाकर चिल्लाई थी, शोर करने लगी थी और रात के सन्नाटे में उसकी आवाज़ की गूंज ने अच्छा खासा घर का ख्वाबी का माहौल ताबनाक बनाया बना दिया था। बाशिम और मिसेस बाशिम जो कुछ देर पहले ही सोए थे, अचानक से पिंकी की आने पिंकी की आने वाली आवाज़ पर हड़बड़ाकर उठे थे। क्यों कर रही हो मुझे गंदा, छोड़ो छोड़ो मुझे, मेरी शर्ट छोड़ दो, मत मत उतारो मेरी शर्ट, वो फिर से चीखी थी। मंतहा ने डबडबाई नज़रों नज़रें कांपते जिस्म के साथ बड़ी बेयकीनी से उसकी तरफ देखा था। जब ही हाँफते दौड़ते मिसेस बाशिम और मिस्टर बाशिम कमरे में दाखिल हुए थे। वो डोर वो दौड़ कर उनके गले लगी थी। क्या हुआ भाकी जान? कांपती पिंकी को गले से लगाते बाशिम ने पूछा था। इस इसने अपने कपड़े फाड़े और फिर मेरी शर्ट उतारी थी। पिंकी ने आगे बढ़कर मंतहा की चादर एकदम खींच कर परे फेंकी थी कि मिस्टर बाशिम ने एकदम मंतहा के जिस्म पर लटकते फटे कपड़ों से अयां होते वजूद को देखते अपनी नज़रें न सिर्फ मोड़ी थी बल्कि खुद का भी रुख बदला था। वो अपने आप को अपने बाजुओं से छिपाती अब हिचकों से रोने लगी थी। जब ही मिसेस बाशिम ने आगे बढ़कर उसके वजूद पर चादर डाली थी। तुम तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरी बहन के साथ? उसके वजूद पर चादर के पड़ते ही मिस्टर बाशिम अपने हाथ की मुट्ठियों को भींचे गुस्से से मुड़े थे और एक झन्नाटेदार थप्पड़ मंतहा के मुंह पे जड़ा था। म, मैंने कुछ नहीं किया सर, मैं मैं सो रही थी यहाँ नीचे। इन्होंने सीजर्स के साथ मेरे कपड़े काटे और फिर खुद ही चीखने लगी। मैं कसम खाती हूँ सर, रोते हुए अपने आप की गवाही देते वो हाथ जोड़े कह रही थी। शट अप, पहली फुर्सत में निकलो यहाँ से। मुझे सुबह तक मेरी बहन के पास दिखने नहीं चाहिए। गुस्से और तनफर से मिसेस बाशिम को कहते वो वहां से चले गए थे। क्यों कर रही हो ऐसा? मिसेस बाशिम ने डबडबाई नज़रों से पिंकी की तरफ देखते पूछा था। भाभी, वो मेरे साथ गंदा कर रही थी, कह कर कर रही थी मुझे। दोबारा से अपने खोल में मुकैद करते वो हंस रही थी। तुम चेंज कर लो मंतहा, उन्होंने रोती कांपती मंतहा को देखते कहा था और फिर कर्टन के पीछे पड़े उसके हैंडी कैरी से उसके कपड़े निकाल कर उसकी तरफ बढ़ाए थे और वो कांपते हाथों से कपड़े लिए बाथरूम में बंद हुई थी। मिसेस बाशिम ने एक नफरत भरी निगाह पिंकी के ऊपर डाली थी जो बेड पर लेटी टांग पे टांग रखे अपने पाँव को झुला रही थी और फिर बाहर जाने के लिए कदम बढ़ाए की तरफ बढ़ाए थे। कब आ रहा है वो? उसने अपने सवाल से मिसेस बाशिम के चलते कदम गोया पत्थर की तरह कर दिए थे। कभी नहीं। कितनी देर खामोशी के वक्फे के बाद वो इतना ही कह पाई थी। वो दरवाजे से अपना एक कदम बाहर रखा था। बड़ी ढीठ हड्डी है आप में। खैर, फिर ये शो भी कभी ख़त्म नहीं होगा। तेज़ी से उठकर वो उन तक पहुंची थी। उनके कमर पर हाथ रखकर उन्हें बाहर की तरफ धक्का देकर फेंका था और फिर दरवाज़ा बंद किया था। उनका पेट ज़ोर से सामने लगी रेलिंग पे लगा था कि वो कर्रा के उठी थी। मगर पेट पर हाथ रखे अपने दर्द को बर्दाश्त करते, अपने आंसुओं को साफ करते वो कमरे में गई थी, जहां बाशिम सिगरेट के कश लगाते बुरी तरह चक्कर काट रहे थे कमरे में। इस लड़की को मेरी बहन के कमरे से निकाला है या नहीं? मैं समझ गया ये तुम्हारी चाल है ना? और कितना रुसवा करोगी तुम इस मासूम को? उस तक पहुंचते पीछे से उसके बाल गुद्दी से खींचे वो उसके मुंह पर चिल्लाया था।
आह बाशिम छोड़े। दर्द से उसकी जान फना हुई थी। तभी बाशिम ने उन्हें बेड पर पटका था। मैं उसे कहीं नहीं भेजूंगी। आपको समझ क्यों नहीं आ रहा वो ठीक है। वो ये सब बस उसकी वजह से कर रही है अब। चटाख। मेरे सामने इस वाक़ये को दोहराने की ज़रूरत कैसे हुई तुम्हारी? उसकी बात मुकम्मल होने से पहले ही मिस्टर बाशिम ने उसे थप्पड़ दे मारा था। आपको फिक्स्ड क्यों नज़र आते बाशिम? वो ये सब उसको यहाँ से निकालने के लिए कर रही है। वो चाहती ही चाहती नहीं है कि कोई उसके पास रहे। वो बस टॉर्चर करना चाहती है सबको। वो टॉर्चर कर रही है मुझे, आपको, उस मासूम को। उन्होंने गालों पर लुढ़कते आंसू को साफ करते कहा था। हाँ, तुम सब मासूम। आज से दो साल पहले भी मेरी बहन तुम्हारी नज़रों में गलत थी, आज भी वो तुम्हारी नज़रों में गलत। तुम याद रखना, खुश वो नहीं रही तो तुम्हारी सांसों को भी मसल डालूंगा। उसकी गर्दन पर गिरफ्त बढ़ाते वो इश्तिआल से फुंकारी थी। नहीं यकीन ना आपको मुझ पर? चले मेरे साथ, अभी इसी वक्त। वो उनका हाथ पकड़ती उनको खींचकर कमरे से बाहर लाई थी। क्या अब भी तुम में गैरत नहीं? कब छोड़ कर जाओगी और कब अपनी मनहूस शक्ल दिखाना बंद करोगी? पिंकी ने तनफ़्फ़ुर से हाथ में पकड़ा डेकोरेशन पीस मंतहा की तरफ फेंकते कहा था, जब वो कपड़े चेंज करके बाहर निकल आई थी और वो कांच का डेकोरेशन पीस उसके बरवक्त पीछे होने से उसके पैरों में ढेर हुआ था। बाहर खड़े बाशिम और मिसेस बाशिम ने उसकी तेज़ चीख की आवाज़ सुनी थी। मिस्टर बाशिम अफसोस से सर हिलाते अपने कमरे में दोबारा चले गए थे। आज तुम ना अपने ऊपर कुछ ओढ़ कर लेटोगी और न नीचे कुछ बिछाओगी, पिंकी ने अगला हुक्म जारी किया था। ठंडे फर्श पर वो उसको बगैर कोई जवाब दिए लेट गई थी, अपना ब्लैंकेट और मैट्रेस साइड पर किए। पिंकी कहकहा लगाकर हंसी थी उसकी बेबसी और मजबूरी और ढिठाई पर। बाहर खड़ी मिसेस बाशिम की आंखों से आंसू निकले थे, मगर वो बेबस थी। उनकी आंखों के सामने वो लम्हात लहराए थे जब वो कभी मंतहा की जगह पर थी और इस घर में आई थी। वो मंतहा के लिए कुछ नहीं कर सकती थी। वो बेबस थी क्योंकि जो पिंकी दिखा रही थी मिस्टर बाशिम बस वही देख और सुन रहे थे। वो उल्टे कदम चलती वापस कमरे में आई थी। अब भी आप यकीन नहीं करेंगे ये सब? क्या यकीन करूं? हाँ बोलो, क्या यकीन करूं? मेरी बीमार बहन अगर ये सब कर रही है तो वो सिर्फ और सिर्फ तन्हा रहना चाहती है, क्योंकि जो ज़ख्म उसको मिले हैं वो कभी भी उन ज़ख्मों को भुला नहीं पाएगी और ये सिर्फ और सिर्फ तुम्हारी वजह से है। उस पर गुजरते गरजते बरसते उसे अपने हाथ से धक्का दे देकर रास्ते से पीछे हटाते वो सिगरेट और लाइटर पकड़कर रूम से बाहर निकलकर स्टडी रूम में चले गए थे। बहुत पछताएंगे आप एक दिन बाशिम, मिसेस बाशिम ने अपने बहते आंसू से कहा था।
नेक्स्ट सीन। कल का क्या सीन है? डोना ने फाहा से कॉल पर पूछा था। तुम ठीक हो? फाहा ने पूछा था। हाँ मैं ठीक हूँ। मुझे लगता है फाहा, हमें अपनी हेल्थ की भी हेल्थ की परवाह किए बगैर दिन रात दिन एक करके इस किलर को पकड़ना है, तो आई थिंक हमें अपनी टीम को सही से ज्वाइन करना चाहिए। डोना ने अपना इरादा बताया था उसे। हम्म, तुम ठीक कह रहे हो, सुबह मिलते हैं फिर, कुछ सोचते हुए कहा था उसने, फिर कॉल डिस्कनेक्ट की थी। या अल्लाह, ये कैसी आजमाइश में डाल दिया है मुझे आप। अब क्या होगा, कैसे मैं रोकूंगी ये सब? और वो मोमिन, उसका नाम लेते ही फाहा के लब थरथरा गए थे। फिर आईने के सामने जाकर अपनी कमर से शर्ट हटाकर देखा था। दो जगह उस हैवान ने चुटकी भरी थी और दोनों जगह ही सफ़ेद कमर पर नील पड़ पड़े हुए थे। उसने हाथ लगाकर अपने जख्म को टच किया था और दर्द की शिद्दत महसूस करते अपने लब भींचे थे। बी ब्रेव फाहा, तुम्हें ये करना होगा उस शख्स के लिए जिसने सारी ज़िंदगी तुम्हें खुशियों के लिए हलकान तुम्हारी खुशियों के लिए हलकान की है और अब तुम्हारी बारी है, तुम्हें अपने भाई की खुशियों के लिए बहादुर बनना होगा। तुम्हें इस मुल्क की बेटियों को एक जालिम के चंगुल से बचाने के लिए आज़ाद करवाना होगा। तुमने अपने मरे हुए माँ बाप की कसम खाई है कि तुम मोमिन से निकाह करोगी तो तुम्हें ऐसा ही करना होगा। अपने बहते आंसुओं को रोकते उसने कहा था। सुबह सबसे पहले मुझे हाशिम और डोना को उस केस के मुतालिक ऐसे शकूक में मुब्तला करना है कि वो असल पॉइंट पर पहुंचने की बजाय किसी और पॉइंट की तरफ मुड़ जाएं। मुझे उन्हें ट्रैप करना होगा हर हाल में, उसने अगला लाहे अमल सोचा था। हाशिम, उसके लबों पे अचानक ये लफ्ज़ अदा हुए थे। फ़ोन पर हाशिम का नंबर ब्लैंक होता देखकर, हेलो। उसका दिल ही नहीं चाहा था कि उसकी की कॉल इग्नोर करने को जब ही पूरी बेल होने से पहले फ़ोन उठाया था। फ़ाहा तुम ठीक हो? उसने उसकी आवाज़ सुनते ही तड़प कर पूछा था। फ़ाहा ने सामने आईने में मौजूद अपने बहते आंसू को देखते खुद की सिसकी को अंदर ही दबाया था। न जाने क्यों मगर उसका दिल इस वक्त शिद्दत से चाह रहा था कि वो सब कुछ उसे बता दे, उसके साथ अपना दर्द बांटे और वो बड़े मान से उसके दर्द को समेट ले, मगर वो चाहकर भी ऐसा नहीं कर सकती थी। वो लड़की थी, उससे उससे नफरत करती थी, मगर उसके बावजूद वो अपने आप उसे अपने सारे दुख दर्द सुनाना चाहती थी। उसके दिल से शिद्दत से एक अनजानी अंगड़ाई लेकर हाशिम वलीद खान के लिए नरमी बरती थी, जिस पर वो खुद भी मुतमईन थी। हाँ मैं ठीक हूँ, उसने अपनी नमी घुली हुई आवाज़ पर काबू पाते कहा था।
फ़ाह, तुम रो रही हो? न जाने क्यों मेरा दिल परेशान है, जैसे तुम किसी मुसीबत में हो। उसकी भारी नमी घुली आवाज़ सुनते अपने बेड पर लेटा हाशिम तड़प कर उठा था। नहीं, ऐसा कुछ नहीं है, बस फ्लू की वजह से है। उसने हाशिम की तड़प महसूस करते अपने मुंह पर हाथ रखते अपनी सिसकी दबाई थी। वो चाह कर भी नहीं बता सकी थी उसे और उस वक्त वो शिद्दत से ये भी चाह रही थी कि वो सब कुछ उस पर आश्कार कर दे। किसी अजीब सिचुएशन में फंसी हुई थी वो। गहरा सांस लो फ़ा, हाशिम ने शदीद ख्वाहिश से कहा था और वो जैसे इन लम्हों के तिलस्म में जकड़ चुकी थी। उसके कानों में जैसे ही उसकी आवाज़ पड़ी थी वो खुद को ढीला छोड़कर एक लंबा गहरा सांस ले गई थी। उसकी ख्वाहिश पूरी कर गई थी। उसकी सांस की आवाज़ सुनते ही हाशिम ने भी गहरा सांस लिया था। मिस्ड यू बैडली फ़ा। इन सांसों की एक दूसरे के करीब नज़दीकी में बहुत जल्द चाहता हूँ, उलझाना चाहता हूँ खुद को तुम में और हर रात उलझाना चाहता हूँ तुम में, उसने गंभीर लहजे में कहा था। फ़ाह की धड़कनें एकदम से साकित होकर रवां हुई थी और दिल बेतरतीबी से धक धक कर रहा था। ऐसा कभी मुमकिन नहीं होगा, उसने कांपते लफ्ज़ों से कहा था और कॉल डिस्कनेक्ट करके मोबाइल पावर ऑफ करके रखा था। फिर बेड पर औंधे मुंह लेट कर रोने लगी थी हिचकियों से। मोहब्बत की बका पर वो सरशार थी, मगर हर सारी सरसारी उसकी रगों को सजाने की बजाय अंदिया दे रही थी एक ऐसे होलनाक वादे की पाबंदी का जो वो कर गई थी। कैसे मनाएगी वो खुद को, घर वालों को, कैसे उसका दिल तोड़ेगी जो उससे इश्क करता है। वो अगर अपने भाई की खुशी के लिए हाशिम का दिल तोड़ रही थी तो क्या वो ठीक कर रही थी? और अगर यही कुर्बानी ज़ोइशा ने दे दी तो? अगर उसको भी पता चला उसको भी पता चल गया फ़ाह सुल्तान चौधरी से उसका भाई मोहब्बत करता है तो तो क्या होगा? उसने दहल कर सोचा था। क्या वो भी उससे लड़ेगी? क्या वो भी उससे वैसे ही अपने भाई की मोहब्बत की भीख मांगेगी जैसे वो मांग कर आई है उसके सामने हाथ जोड़कर? वो कभी खुद को उसके सामने गिड़गिड़ाता देखती और कभी उसको खुद के सामने गिड़गिड़ाता पाती। ये उसकी ज़िंदगी का सबसे ज़्यादा वहशियाना लम्हा था। घबरा कर उसने मूंदी हुई आंखें खोली थी। ज़िंदगी के इस मोड़ पर खड़ी थी वो जहां खुद को झुलसती हुई आग में झोंकने का अमल उसे खुद सर अंजाम देना था। फ़ाहा डोर नॉक होते ही उसने अरसम की आवाज़ सुनी थी। जल्दी से आंसू पोंछकर उठ बैठी थी। कैसा है मेरा बच्चा? अरसम ने अंदर आते ही उसके पास बैठते उसे गले से लगाते हुए पूछा था और मजबूत हिसार मिलते वो रो पड़ी थी। ये क्या, मेरा बहादुर बच्चा रो रहा है? डोंट डू क्यों रो रही हो? मुझे बताओ कौन था वो जिसने मेरे बच्चे को हिट किया? मार दूंगा उसे जान से मैं। उसने फ़ाहा को अलग करते उसके आंसू साफ करते कहा था। कुछ नहीं भाई, उसे तो मैं खुद सबक सिखा आई हूँ। मैं अब ये सब नहीं करना चाहती भाई, मैं डर गई हूँ उस सबसे। I will leave my passion. उसने दिल पर पत्थर रखकर कहा था। Are you sure? अरसम को उसके तासुरात और अल्फाज की अदायगी एक दूसरे का साथ न देती महसूस हुई थी। Yes sure, I want to marry. उसने नज़रें झुकाकर अगला अल्फाज कहे थे। और ये दूसरा धचका था जो अरसम के लिए न जाने क्यों उस उसे ऐसा लग रहा था जैसे वो सब रटा रटाया बोल रही हो। So you want to marry with, उसने जुमला अधूरा छोड़ा था। वो अब उसके जहन के और दिल के माबैन छिड़ी जंग में खुद भी उलझ रहा था। वो Momin Momin he loves me and I loves him. उसने डबडबाती आंखों से कहा था। बहुत मोहब्बत करता है क्या वो? उसने खोजती नज़रों से पूछा था। यस, और मैं भी। आप फुप्पो से कहें कि वो कल मेरे साथ उसके घर चलें रिश्ता लेकर। उसने एक और बम उसके समात पर छोड़ा था। अरसम को उस वक्त वो खपती लगी थी। क्या वो समझ समझ रही है कि वो क्या कह कह कि वो क्या कह रही है अपने भाई के आगे? एक बहन की खुशियाँ वो ढूंढ नहीं पाया वो ढूंढ नहीं पाया था पूरी तरह से कि अब दूसरा सवाल जवाब लिए उसके सामने बैठी उसका दिल दहला रही थी। मगर फ़ार रिश्ता तो लड़के वाले, मैं चाहती हूँ कि हम कुछ अलग करें, हम वो करें जो कोई ना करे। वैसे भी पहले मैंने मोमिन को पसंद किया था और मैंने ही उसे खुद से मोहब्बत करने के लिए उकसाया है। उसे लिहाज से मुझसे ही रिश्ता भिजवाना चाहिए। क्या आप मेरी ज़िंदगी की सबसे बड़ी खुशी मुझे नहीं दे सकते? उसने सवालिया नज़रों से बेबसी से अरसम को देखते हुए कहा था। हम्म, डन। कल फुप्पो चली जाएंगी तुम्हारे साथ, तुम्हें तुम्हारी ज़िंदगी की सबसे बड़ी खुशी मिल जाएगी फ़ाहा। चलो अब रेस्ट करो, सो जाओ, गुड नाइट। उसकी पेशानी पर बोसा देते उस पर कंफर्टर उड़ाते वो परेशान दिल से बाहर निकला था। जो फ़ाहा आज उसके सामने बैठी थी, किसी रटे रटाए तोते की तरह सब बोल रही थी, उस फ़ाहा से तो वो बचपन से लेकर अब तक कभी मिला ही नहीं था। और जिस फ़ाहा को वो जाते हुए छोड़कर गया था उसकी हल्की सी झलक भी उसे कहीं नज़र नहीं आई थी। क्या अपनी मोहब्बत के बारे में ऐसे आंखों में वीरानियां भर कर बताया जाता है? क्या मोहब्बत खुशी नहीं मौत होती है? तो अगर फ़ाहा मोमिन से मोहब्बत करती है तो उसके तासुरात करीब अल मर्ग क्यों थे? बेचैन होते वो अपने कमरे में आया था और गाड़ी की कीज़ लेकर बाहर निकला था। Next scene.
ये मैं क्या सुन रहा हूँ ज़की? ज़की के तुम मैक के दोनों बेटों के साथ हमना और ज़ैनम की शादी कराने वाले हो बहुत जल्द? सफ़ीर ने सिगरेट का कश लगाते हुए कहा था। हम्म, जब गीदड़ की मौत आती है तो वो शहर का रुख करता है। मैक के साथ उससे ज़्यादा कुछ और सीन नहीं होने वाला, ज़की ने शराब से भरा गिलास अपने अंदर उड़ेलते कहा था। मगर वो तो कहता है कि तुमने उसे ज़बान दी है और तुम अपनी बात से नहीं फिरोगे। सफ़ीर ने भी अब टेबल पर पड़ा गिलास उठाया था। मैक वो बिल्ला है जिसको दिन में भी छीछड़ों के ख्वाब आते हैं। समझो वो सिर्फ और सिर्फ मेरी बिसात का वो मोहरा है जिसके हाथ में मेरा एक अहम राज है। इस राज के ख़त्म होते ही उसकी बिसात अच्छे से उलटना मैं जानता हूँ। एक गोली की मार है वो, काम ख़त्म, उसकी ज़िंदगी ख़त्म। रही बात हमना और ज़ैनम की, तो मेरी बेटियों की किस्मत में क्या है, वो हिजड़े ही रह गए हैं। बहुत शानदार दूल्हे ढूंढूंगा मैं उनके लिए, ज़कीउल्लाह ने गर्दन अकड़ाते हुए कहा था। अब्दाल के बारे में क्या ख़याल है तुम्हारा? वैसे भी वो ज़ैनम को पसंद करता है। सफ़ीर ने अपनी बात ज़की के सामने रखी थी। हम्म, अब्दाल मुझे भी बहुत पसंद है। आज ही घर जाकर मैं ज़ैनम से बात करता हूँ और फिर एक शानदार पार्टी ऑर्गेनाइज करेंगे, ज़की ने जोश से कहा था। मगर अगर मैक को पता चल गया कि तुमने मेरे बेटे के लिए ज़ैनम के रिश्ते की हाँ की है तो? सफ़ीर ने कुछ सोचते हुए बात अधूरी छोड़ी थी। उसे कौन बताएगा? हम इस्लामाबाद में फैमिली गेट टुगेदर रखेंगे और शादी मेरा मसला हल होने के बाद होगी। एंड I am sure Abdal इतना वेट तो कर ही सकता है, सिगरेट का धुआं उड़ाते कहा था ज़की ने। यस श्योर, वेट तो करना ही पड़ेगा, बस तुम ज़ैनम से बात करके मुझे बता दो, सफ़ीर ने खुशदिली से कहा था। उससे बेहतर क्या था कि उसके बेटे की दिली मुराद पूरी हो जानी थी। वो खुश था, बहुत खुश। नेक्स्ट सीन। क्या ये तुम क्या कह रहे हो? तुमने फ़ाहा को शादी के लिए मना लिया है और वो कल अपनी फुप्पो के साथ यहाँ आ रही है? क्या तुम सच कह रहे हो बीरबल? मोमिन के तो मानो पाँव में ज़मीन पाँव ज़मीन पर ही नहीं लग रहे थे। इस कदर खुश था वो कि शायद अपनी खुशी को लफ्ज़ों में बयान ही नहीं कर पा रहा था। हाँ, ऐसा ही है, जो तुमने सुना ठीक सुना है। कल वो अपनी फुप्पो के साथ यहाँ आएगी और फिर तुम्हारे सेहरे के फूल सजेंगे, एक अजीब पुरअसरार लहजे में कहा था बीरबल ने, जैसे मोमिन जिसे मोमिन ने महसूस ही नहीं किया था। सो हैप्पी यार, तुम सच में मेरे बहुत अच्छे भाई हो। अपने भाई होने का हर कदम पर हक निभाते हो। तुम बताओ जोइशा को कैसे पाओगे? मोमिन ने खुशी से कहते उससे पूछा था।
वही जो तुमने कहा था, हम उन्हें सखर ले जाएंगे, अपने आबाई गांव, ज़ोइशा को किडनैप करके और फ़ाहा को ब्याह कर, बेतासुर लहजे में वो बोला था। मगर तुम तो कह रहे थे कि तुम किसी सूरत भी उसे भगा कर नहीं ले जाओगे और इज़्ज़त से ही रुखसती लोगे, तो फिर ये सब? मोमिन ने नासमझी से पूछा था। हाँ, मगर अब हालात ऐसे नहीं हैं और वैसे भी मोमिन इज़्ज़त से तुम्हारी शादी हो या मेरी, बात तो एक ही है। तुम यहाँ धूमधाम से निकाह कर लेना और मैं वहाँ, तुम भी खुश और मैं भी खुश। एक ही एक बेलचक लहजे का अंसर था उसकी आवाज़ की टोन में, जैसे मोमिन ने एक पल के लिए महसूस किया था, मगर अगले ही लम्हे वो उस टोन को इग्नोर कर गया था। बीरबल, वंस अगेन शुक्रिया मेरे भाई, वो जो मैं तुम्हारे लिए नहीं कर पाया तुमने मेरे लिए कर दिया। मैं तुम्हारा ये एहसान ज़िंदगी भर नहीं भूलूंगा। मोमिन ने आगे बढ़कर उसे गले लगाया था। मैं भी तुम्हारे मुझ पर किए इतने एहसानात कभी नहीं भूलूंगा, इसलिए तो तुम्हारी खुशी तुम तक ले आया। तुम खराज भी तो देने हैं, तुम्हें खराज भी तो देने हैं। उसके गले लगे तीखे चुभे ज़दा चुभन ज़दा लहजे में कहते वो उससे अलग हुआ था। चलता हुआ कुछ काम चलता हूँ, कुछ काम है कल उन दोनों को लाजमी सेव करना रिसीव करना। होती है फिर मुलाकात, मोमिन से कहते वो तेज़ी से बाहर निकला था। नेक्स्ट सीन। वो हॉस्पिटल की पार्किंग में गाड़ी खड़ी करके अंदर की तरफ बढ़ा था। एक अजीब सी कश्मकश में मुब्तला था वो। गुस्सा और इश्ताल अपनी जगह, मगर उसकी दीद की एक फांस अलग अटकी हुई थी वजूद में। दिल अजीब लय पर धड़क रहा था। आंखों में उसका नाजुक डरा डरा खौफजदा चेहरा बार बार लहरा रहा था। दिल के हाथों मजबूर होकर कदम तेज़ी से बढ़ाए थे आगे। रिसेप्शनिस्ट से पूछ कर वो उसके रूम की तरफ बढ़ा था और दरवाज़ा खोला था। सामने वो आंखें बंद किए लेटी थी, अपने नाजुक वजूद को बेड के साथ लगाए, जबकि निडल लगा हाथ बेड की सतह पर था और दूसरा हाथ पेट पर पड़ा था। बंद आंखों के पपोटे सोजे हुए थे और चेहरे का रंग भी जर्द जर्द था। बाल भी बिखरे बिखरे थे। वो अपने इस नाजुक बिखरे बिखरे सरापे में भी उस पर एहसासात जगा रही थी। वो कदम कदम चलता उसके पास आया था। चेहरे पर आई लट को बड़ी नरमी से हाथ से छूकर पीछे किया था और फिर कान के कान के पीछे उड़सा था। दिल के हाथों मजबूर होकर उसकी पेशानी पर लब रखे थे। वो उस वक्त आंखें मूंदे पड़ी हुई उसे इंतहाई तकलीफ़ में लगी थी और उसका दिल कटा था उसकी तकलीफ़ पर। जज्बात के नशे में बहकर किसी एडिक्टेड की तरह ना सोचना समझ समझा उसने और उसकी नाक के साथ नाक जोड़कर उसकी सांस खुद में खींची थी और अपनी बियर्ड वाले गाल उसके नाक सफ़ेद गाल के साथ रब की थी और उस वक्त अपने हवासों में था ही कब। जोइशा को अपने गाल पर चुभन महसूस हुई तो डर और खौफ के मारे हड़बड़ा कर उठ बैठी थी और पूरी शिद्दत से उसके सीने के साथ लगी थी। बी, बी, बीरबल हिचकियों से रोते उसने ये अल्फाज अदा किए थे और वहीं अरसम ने मुट्ठियाँ भींची थी गुस्से से और उसकी रगें तनी थी। बीरबल बी, बीरबल मार क्या? क्या कहा? एक झटके से उसे पीछे की तरफ गिराते उसके सर के जल्द के बालों को मुट्ठी में भींचते इतनी जोर से खींचा खींचा था पूरे कहर के साथ वो उस पर अपने गजब गैज़ व गज़ब से फुंकारा था कि वो कर्रा कर पीली पड़ी थी। अपनी अपनी जैसे पूरे चेहरे पर किसी ने हल्दी मल दी हो। होंठ उसके एक ही सितम पर गुलाबी से सफ़ेद होकर कपकपाए थे और दिल इतनी ज़ोरों से धड़क रहा था जैसे सामने कोई मौत का फरिश्ता हो। म, मैं मैं वो वो shut up just shut up. हिम्मत कैसे हुई मेरी पनाहों में मेरे वजूद की हद हिद्दत महसूस करते किसी और का नाम लेने की? हाँ, तुम तो उस दिन से मेरे वजूद का नासूर हिस्सा बन गई हो जिस दिन से मैंने तुम्हें यूनी में देखा था। क्या समझती हो ऐसे करके बच जाओगी मुझसे? वो फुंकारा नहीं था, वो तेश के साथ गुर्राया था। उसके चेहरे और गर्दन की नील रगों नीली रगों को सफ़ेद जिल्द पर उभरा देखकर उसकी आवाज़ को फुंकार पर उसका जिस्म ही नहीं रूह भी कांपी थी। कांपते हाथों से हिम्मत करके अपना लरज़ता हाथ जहां से उसने उसके बालों को बेदर्दी से जकड़ा था उसके हाथ पर रखा था। स, स, अरसम हिचकियों से रोते डबडबाई आंखों से उसकी आंखों में देखते इल्तिजा की थी कि मैं नहीं बर्दाश्त कर सकती ये सितम, खुदारा रहम करो मुझ पर। उसका कांपता हाथ का लम्स को अपने हाथ पर महसूस करते अरसम के दिल ने बुरी तरह धड़कते एक ही लय पर बीट मिस की थी। उसकी आंखों में देखते उसके हाथ ने अपनी गिरफ्त हल्की की थी, कम फिर और कम और फिर उसे नरमी से बालों को पकड़ा था और रोई रोई हो जैसे। उसकी आंखों में तैरती नमी में कुछ था, वो एहसास था जो वो अक्सर अपनी आंखों में देखता था। वो महरूमी थी जो सब कुछ पास होते हुए भी थी। फ़र्क सिर्फ इतना था कि उस महरूमी में डर था, शिकवा था। एक ऐसे एहसास की टूट फूट थी जो अरसम के दिल को तड़पा गई थी। कैसे हिम्मत कर ली तुमने खुद को मारने की? इतनी बहादुर हो, इतनी बहादुर हो ही नहीं सकती।
ज़ेशी तुम। वो लड़की जिसके लफ्ज़ लड़खड़ा जाते हैं वो अरसम सुल्तान चौधरी के सामने कैसे किसी गैर अहम शख्सियत को अहमियत दे सकती है। हाँ वो नर्म पड़ा था और उसके लफ्ज़ भी, उसका लम्स भी। उसके लफ्ज़ों की नरमी को महसूस करते ज़ोइशा ने पलकें एक बार फिर उठाई थी और उसके चेहरे को देखा था। I I hate you miss mister Arsam Sultan Chaudhry so leave me. उस सफ़ाक के सीने पर दोनों मरियल हाथ रखते अपने तईं कोशिश करते उसने दूर हटाया था खुद से उसे, जैसे करीब खड़ा वो उस पर कहर ढाता नर्म पड़ा था। वो खौफज़दा हुई थी। करती रहो नफ़रत, I don't care because Arsam Sultan Chaudhry भी तुमसे कोई जानलेवा धुआंधार इश्क नहीं करता। स्वीटहार्ट, तुम तो वो मोहरा हो जिसके कांधों पर पिस्तौल रखकर तुम्हारे ख़ानदान की धज्जियाँ उड़ाऊंगा और फिर तुम्हें भी। उसने जो एक इंच उसे पीछे हटाया था वो पलट कर उसके दोनों कलाइयों को अपने बाएं हाथ में जकड़ते उठा था। उठकर उसको घुमाते हुए अपनी गोद में मुंतकिल कर गया था और फिर खुद पीछे होकर बैठते टेक लगा गया था। वो नाजुक सी लड़की उस एक सेकंड की फुर्ती पर खुद को हवाओं में लहराती उसकी गोद में मुंतकिल होती समझ ही नहीं पाई थी कि हुआ क्या है, मगर जब समझ आया तब उसके दोनों हाथ उसके पेट पर बंधे हुए थे जिन पर अरसम का हाथ था और गिरफ्त मजबूत। वो चाहकर भी हिल नहीं पा रही थी। उसकी पुश्त पूरी उस उसके चौड़े सीने के साथ लगी हुई थी जबकि वो सुकून से उसकी हिच हल हलचल उसकी तिलमिलाहट को देखता महज़ूज़ होता अब उसके दाएं कांधे पर ठोड़ी रख गया था। वो जो थोड़ी देर पहले उसकी आंख को देखकर नर्म तास्सुरात लिए थे दिल ने शिद्दत से ख्वाहिश की थी कि वो उसकी शिकवा कुना आंखों पर अपनी मोहब्बत की, अपने इश्क की नरमी के एहसास के पहरे बिठाकर खुद के एहसासात खोल दे। उसकी महरूमियों में उसे उसको हेट यू कहने पर दफन किए थे। So you gonna be hate me very badly. अपनी नॉर्मल सांसों को गंभीर बनाते उसके कान के पास बिल पास बिल्कुल बोलते वो एक ऐसी लहर का सूर फूंक गया था उस पर जो उसने कान के रोए से लेकर जिस्म के हर रोए में महसूस की थी। ये वो जानलेवा एहसास था जो उससे पहले उसने कभी महसूस नहीं किया था। नर्म गर्म सांसों की छुअन पर दिल पसलियों से निकल कर बाहर आने पर बेताब हुआ था। वजूद की कपकपाहट में इजाफा होते देखकर वो गहरा मुस्कुराया था। वो तूफ़ान था और वो एक।
मुट्ठी की मासूम सी एक मिट्टी की मासूम सी गुड़िया से टकरा रहा था, जो उसकी एक नाजुक लहर से ही फना हो गई थी। नाजुक हो, खूबसूरत हो, बेदाग भी हो, तुम्हारे जिस्म पर जख्मों के निशान देकर उनको देखने का मज़ा ही अलग होगा। मानी खेज लहजे में उसकी गर्दन से सारे बाल हटाकर दूसरे कांधे पर डाले भारी गंभीर लहजे में बोला था। स, सम, सम, नहीं नहीं। उसकी उंगलियों के पोरों को अपनी पिछली गर्दन पर ज़रा ज़रा महसूस होते लगते वो घबराती, मचलती, कपकपाते लफ्ज़ों में बोल उठी थी। सिम नहीं स्वीटहार्ट, अरसम। कहते ही उसने अब पॉकेट में से दूसरे हाथ से सिगरेट और लाइटर निकाला था और सिगरेट इस नाजुक जान के लबों के पास लाते उसके होठों में दबा था, उसके होठों में दिया था। वो उछलकर पीछे हुई थी। लो और दबाओ इसे होठों में। उसकी नाफरमानी पर वो उसकी सुर्ख कलाइयों पर गिरफ्त मजबूत करते चिल्लाया था। एक बार फिर से सिगरेट उठाकर उसके होठों में दबाया था और फिर से रुख मोड़ वो फिर से रुख मोड़ गई थी। लगता है बीबी को अपनी जान नहीं प्यारी। अब अगर ये तुम्हारे होठ से नीचे गिरा तो जिंदा जला दूंगा तुम्हें इस कमरे में। इतनी ज़ोर से फुंकारा था, इतनी ज़ोर से फुंकारा था वो उसके कान के पास कि वो दहल गई थी। कलाइयों पर अपना पूरा जोर लगाकर दबाते उसने फिर से उसके होठों में सिगरेट रखी थी जिसे अब वो हिचकियों से रोते अपने कपकपाते लबों में दबा गई थी। खुद को मुझसे दूर करने की कोशिश की थी ना, तो जेश सज़ा तो मिलेगी ना। वो लाइटर जलाता उसके होठों के करीब लाया था और सिगरेट सुलगाने लगा था। सांस खींचो अंदर। कान की लौ पर फूंक मारते अगला हुक्म दिया था। उसकी फूंक से रीढ़ की हड्डी में सनसनाहट महसूस करती लरज़ता सांस पूरी शिद्दत से अंदर खींच गई थी। जब ही अरसम ने उसकी कलाइयों को छोड़ा था और सिगरेट उसके होठों से अलग करते अपने होठों में दबाई थी। उसका सांस टूटा था। सांस अंदर खींचने से हल्क में धुआं भरा था जो किसी जहर की तरह सांस को जकड़ गया था। वो बुरी तरह खांसने लगी थी। कलाइयों को गिरफ्त से आज़ाद होते देख वो एकदम से हिचकियों से रोते पीछे की तरफ मुड़ी थी। मबादा जो सिगरेट उसने खींच कर अपने लबों पर लगाई है वो दोबारा से उसके लबों में न दबा दे। बुरी तरह खांसते वो उसके सीने में मुंह दिए उसकी शर्ट को मुट्ठियों से जकड़े हिचकियों से रो रही थी और वो उसकी कमर में हाथ डाले उसकी कमर को सहलाता सिगरेट के गहरे कश लेता अपने और उसके इर्द गिर्द धुआं छोड़ता खुद को और उसको अब नॉर्मल कर रहा था। वो पास थी, उसकी पनाहों में थी, उसके सीने के साथ लगी रो रही थी और वो सुकून में था। उसके लम्स से मगर बेचैन था उसकी हालत से, उसके आंसुओं से। पता है ज़ैश, ये वो आँसू हैं जो मैं बचपन से अपनी महरूमियों में छुपा रहा हूँ। तुम्हारे आँसू मेरी महरूमियों का, मेरे माँ बाप की मौत का मदावा हैं, मगर मुझे सुकून की बजाय तड़प मिल रही है। मैं तड़प रहा हूँ, मचल रहा हूँ, मेरा दिल कह रहा है चुन लूँ इन आंसुओं को और दिमाग कह रहा है फना कर दूँ तुम्हें, जलाकर भस्म कर दूँ। उसकी गर्दन की पिछली तरफ में हाथ डाले मजबूती से पकड़कर उसके चेहरे को अपने चेहरे के करीब लाते, उसकी आंखों में आंखें गाड़ते सुर्ख आंखों से कहा था उसने। उसे नहीं समझ आ रहा था कि वो क्यों उसे तकलीफ देकर भी सुकून नहीं महसूस कर रहा था। वो तो दुश्मन थी उसकी, उसका बदला, फिर वो क्यों उसे नीच पर इस नेच पर इसके साथ वो बर्ताव नहीं कर पा रहा था जो वो अपने हर दुश्मन के साथ करता था। क्यों वो शफाकियत नहीं दिखा पा रहा था जो शफाकियत वो हर उस दुश्मन पर ढाता था जिससे उसे बदला लेना होता था। वो तो उसकी सख्त गिरफ्त में गिरफ्त पर ही हलकान हो गई थी, निढाल हो गई थी। क्या वो उसके जुल्म सह पाएगी? उसके गीले चेहरे को हाथ की पुश्त से साफ करते दिल के हाथों मजबूर होकर उसने उसकी पेशानी पर झुलसते लब रखे थे। उसके वजूद को खुद में भींचा था इतनी जोर से कि वो उसकी सिसकियां हलक में ही दबकर रह गई थी। नेक्स्ट टाइम तुम्हारी ज़बान पर एक ही नाम हो, अरसम सुल्तान चौधरी। किसी विर्द की तरह उसका विर्द करो, किसी वजीफ़े की तरह इसे अपना वजीफ़ा बना लो, वरना शहरुख से लेकर पाँव के अंगूठे तक वो जुल्म, वो तिलस्म खींचूंगा तुम पर। हर रात जियोगी, हर रात मरोगी, मगर जल्दी ही मर जाओगी जितनी नाजुक तुम हो। भारी सरगोशी उसके कान में करते कान की लौ से लेकर शहरुख तक नाखून से लकीर खींची झटके से उसके सिसकते नाजुक वजूद को औंधे मुंह बेड बेड पर गिराते उसकी सुर्ख होती कलाइयों को देखते वो कमरे से बाहर निकला था। ये परवाह किए बगैर कि वो तो तब ही होश से बेगाना हो गई थी जब उसने उसे अपने सीने में अपना पूर जोर लगाकर भींचा था। वो इश्क कर रहा था उसे, दर्द भी दे रहा था। अपने बाप के कातिल के रूप में उसको समझकर उससे नफरत भी कर रहा था, मगर वो समझ रहा था शायद यहीं तक ही वो महदूद रहेगा। बदला लेकर उसकी ज़िंदगी तबाह करके वो अपनी ज़िंदगी का, अपने जीने का मकसद पालेगा, मगर इश्क वो तो हंस रहा था उसकी कच्ची चालों पर। उसकी नफ़रत भी उस पर हंस रही थी। इश्क और नफ़रत की भला कब बनी है आपस में। इश्क आसमान है और नफ़रत ज़मीन। इश्क आला है, कामिल है, अब्द है, अब्द से नायाब है, अव्वल है, आखिर है, इब्तिदा है, इंतहा है, कोक है, होक, तहज्जुद से इशा है, रोग है, यकीन है, महमल है, मकमल है, एक बाअनवान तहरीर है। जबकि नफ़रत वो तो काट है, एक ऐसी काट जो चुभन ज़दा है, नफ़ी है और नफ़ी कभी इश्क का मजमू नहीं करती, कभी आखिर नहीं होती और जहाँ इश्क पंजे गाड़ ले वहाँ नफ़रत खुद ही सख्ती दम सिसकती दम तोड़ जाती है। इश्क वो कुंदन है जो रफ्ता रफ्ता जलता है, मुक़ैद करता है अपने हिसार में, फिर भींच लेता है रगों में बहते खून को, उस दर्द में जो हर किसी की मुक़द्दर का सितारा नहीं मुक़द्दर का सितारा नहीं होता। वारफ़ियत की दास्तानें बहुत कम लोग जानते हैं, बहुत कम लोग गुज़रते हैं ऐसी कीमती दास्तानों से और बहुत कम लोग इस कीमती दास्तान में मोती भरकर इश्क को फ़ना की मराज सौंप कर अमर हो जाते हैं। जैसे अज़लान हैदर शाह ने फ़ज़र इब्राहिम शाह के इश्क में फ़ना होकर दश्त इश्क की दास्तान रकम की थी। जैसे अज़हान हयात मलिक ने मुकम्मल किया अपने वजूद की कामिलियत में मन आज़िम के सफ़र को और ज़रा दरीद ज़रा दरीद के इश्क की दास्तां में सरखरू हो। जैसे मीर ज़ावियान आफंदी ने रफ्ता रफ्ता अपने नसीब चुना अलमीर रिहान मलिक की बेवकूफ़ी की मराज में दलरूज़ मोहब्बत में इश्क की कीमती दास्तां मुकम्मल की। हर सफ़र कामिल होता है मगर मंज़िलें साबित कदम होने पर ही खराज बख्शती हैं। सीन चेंज। मामा, आप गई थीं ईशू की तरफ? वो इस वक्त डाइनिंग हॉल में बैठे खाना खा रहे थे जब अरहाम ने पूछा था। अरे बेटा, जिस दिन तुम गए थे उस दिन तुम्हारी मामा चली गई थी और उन्होंने जान बूझ कर बात अधूरी छोड़ दी। और क्या पापा, वो बेचैन हुआ था। और ये कि हफ्ते को तुम्हारी बारात है, मिसेस तारिक बोल उठी थी। वाकई वो खुशी से निहाल हुआ था। यस, बिकॉज मिसेस रंधावा को कोई मसला नहीं है और वो ईशू को भी मना लेंगी। अब बस तुमने जितनी भी शॉपिंग करनी है कर लो और अगर कमरे के थीम वगैरह चेंज करवाने हैं तो करवा लो और हनीमून का भी बता दो कहाँ जाओगे ताकि सब कुछ परफेक्टली प्लान हो हो। अरे भाई मेरे इकलौती बहू आ रही है, उसकी शयान शान उसकी शयान शान होना चाहिए सब कुछ, उन्होंने कबाब खाते हुए कहा था। नहीं मामा, ये सब कुछ जब वो मेरी लाइफ में आ जाएगी तब प्लान होगा। अभी तो बस उसकी रंजिशें दूर करनी है, फिर वो जैसे चाहे जो चाहे संवार ले, मुझे भी और मेरी ज़िंदगी को भी, उसने एक ट्रांस की कैफियत में कहा था। इंशाअल्लाह मामा की जान सब कुछ बेहतर होगा, रब है ना मसाइब पर सब्र करने वाले को हमेशा अज्र से बढ़कर नवाजता है और तुम देखना तुम्हारी उम्मीद से बढ़कर तुम्हें भी मिलेगा, मिसेस अरहाम ने समझाते हुए कहा था। बिल्कुल बेटा, औरत ज़ात ही ऐसी है, चेहरों पर चट्टानों जैसी सख्ती रख रखे दिल की इतनी नर्म होती है कि बड़ी से बड़ी नाराज़गी को भी दूर दूर कर देती है, समेट लेती है अपनी सारी रंजिशों को अपने दिल के कोनों में और धो डालती है नफ़रत को सब्र के पानी से। वो भी तो औरत ही है ना, अंदर से नर्म है तुम्हारे हक में, चाहे चेहरे पर जितनी मर्जी सख्ती हो और ज़बान पर जितनी मर्जी शिकवे, जब तुम मोहब्बत से अपने दिल के हालात उसके सामने रखोगे तो वो भी तुम्हारे साथ मिलकर उस रिश्ते को ले आगे बढ़ेगी और बेशक हर मुश्किल के साथ ही तो आसानी है। उन्होंने आखिरी लुकमा लेते बड़ी नरमी से समझाया था अरहाम को। गो कि वो जानते थे कि उनका बेटा बहुत समझदार है और उसे समझाने की ज़रूरत नहीं, मगर फिर भी उन्होंने फ़र्ज़ समझा था। बेशक पापा, बस आप दोनों की दुआएं से तो अब तक खुद को संभाले हुए हूँ, उसने ट्राइफल प्लेट में डालते हुए कहा था। इसी दौरान उसके मोबाइल पर मैसेज टोन रिंग हुई थी। उसने ट्राइफल का चम्मच मुंह में डालते व्हाट्सएप ऑन किया था और सामने जो वीडियो थी उसको देखते उसके चौदह तबक रोशन हुए थे, हलक कड़वा हुआ था, हाथ एकदम से कांपा था। So this is the end of today's episode. Goodbye.